Hello everyone, welcome back to Achievementinall. कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आपके साथ नम्रता। अभी मैं रूबन के लिए निकल रही हूं। थर्सडे है आज और आज मम्मी का कोई व्रत भी है, पता नहीं कौन सा व्रत किया है, ये कुछ कुछ करती रहती हैं। तो मैं मम्मी के साथ जा रही हूँ और इस दिन ही मैंने एजुकेशनल चैनल के लिए भी एक वीडियो बनाया है, तो उसके बाद मैं पोस्ट नहीं कर पाई थी क्योंकि लगातार मेरे यहाँ लोग आ रहे हैं, जैसा कि आप लोगों के साथ मैं शेयर करते आ रही हूँ। और अभी यहाँ से मार्केट जाना है और मम्मी को मैं आसपास ही रखूँगी और मैं चली जाऊँगी गाड़ी रिजर्व करके, गाड़ी ऑटो जो भी मिले रिजर्व करके चली जाऊँगी रूबन। देखती हूँ वहाँ डॉक्टर क्या कहते हैं, अगर सारा रिपोर्ट पॉजिटिव रहा तब फिर कुछ मार्केटिंग वगैरह कर लूँगी और कोई परेशानी रही तो घर भी जल्दी ही आना है, क्योंकि फिर यहाँ घर का भी काम रुका हुआ है। काम करने वाली वो आएंगी विवाह तो वो तो कर लेगी, अच्छी है काम, वो अच्छे से काम करती है और उम्मीद है कि सारा रिपोर्ट सही होना चाहिए। फिर नेक्स्ट फ्राइडे को इनको लेकर मैं जाऊंगी। तो अब हम लोग मार्केट के लिए निकल रहे हैं, तो देखते हैं क्या होता है। आप लोगों में से जो भी पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। यहाँ मैं वापस आ रही हूँ रूबन से और सारा रिपोर्ट बिल्कुल सही था, सब कुछ सही था। डॉक्टर ने कहा अब सब कुछ उनको आप खाने दे सकते हैं, बस तेल मसाला कम होना चाहिए। और फिर फ्राइडे को लेकर इनको ही जाऊंगी। तो चूँकि रिपोर्ट सब सही था तो देखते हैं अब क्या क्या ले सकते हैं हम लोग, क्योंकि बाबू को भी घर पे छोड़ के आए इनके ही भरोसे। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे नोज पिन लेना था एक दो, तो यहाँ पर मैं देख रही हूँ, मैंने दो तो नहीं लिया, फ़िलहाल एक लिया है नोज पिन। आप लोगों को दिखाऊंगी मैंने कौन सा लिया है नेक्स्ट वीडियो में। और बैकग्राउंड की आवाज़ को इग्नोर करिएगा, अभी भी आपको एहसास हो रहा होगा मेरी आवाज़ से कि मेरी तबीयत अभी भी ख़राब है। और यहाँ पर मम्मी ने देखा 20% ऑफ पर ब्रांडेड कुर्तियों का सेल लगा हुआ था, यानी कि 700 के रेंज का सारी कुर्तियाँ थी और ये 520 या 560 ऐसे करके मिल रहा था 20% डिस्काउंट पर। मम्मी तो यहाँ आई, लेकिन संजोग ऐसा था कि मेरे साइज़ का एक भी नहीं मिला। तो फिर अंदर जो मतलब फ्रेश माल था विदाउट एनी डिस्काउंट, अंदर गई तो वहाँ पर मुझे 3-4 कुर्तियाँ मेरे साइज़ का मिल गया। तो वहाँ 10% मैंने डिस्काउंट करवाया, तो वो कुर्तियाँ भी शेयर करूँगी, अच्छी अच्छी कुर्तियाँ थी। बाहर तो मेरे साइज़ का एक भी नहीं मिला। ये जो मम्मी देख रही है ग्रीन वाला, मम्मी को काफ़ी पसंद था, लेकिन वो मेरे साइज़ का था ही नहीं। कुल मिलाकर ये कहिए कि बाहर में सिर्फ मीडियम और लार्ज था, कोई डबल एक्सल या एक्सल नहीं था, तो मुझे फ्रेश ही लेना पड़ा। तो मैंने कहा कि आप कम से कम 10% डिस्काउंट करिए। और उसके बाद फिर वो कुर्ती दो चीज़ शॉपिंग करने के बाद यहाँ आई मैं ट्रंक लेने। ट्रंक लेना इसीलिए ज़रूरी था कि अभी मेहमान लगातार आ रहे हैं और एक डबल बेडरूम जो डबल बेड आपने देखा है बेडरूम में, हॉल में जो सिंगल बेड देखा है, इस पर ऑलरेडी गद्दा लगा हुआ है। तो जो लोग आ रहे हैं, कुछ लोग दूर से आते हैं तो उनको रात में रुकना पड़ता है, तो उनके लिए 4-5 गद्दा हमें ख़रीदना पड़ा। तो अब गद्दे को रखेंगे कहाँ, तो उसको रखने के लिए हमें ट्रंक लेना बिल्कुल ज़रूरी हो गया, बिल्कुल ज़रूरी। इसीलिए ये ट्रंक भी लगे हाथ। उस दिन बहुत सारा काम किया था हम लोगों ने, क्योंकि घर पे मेरे पिताजी थे और वो काम करने वाले को मैंने कहा था जब तक लौट के नहीं आएंगे आप रुकिएगा, और मेरा बाबू भी वहीं था। तो 2 घंटा तो लगभग लग ही गया था। तो ये ट्रंक लेकर फिर घर जाऊंगी, और तो बाकी कुछ नहीं लेना है, कोई मार्केटिंग नहीं, क्योंकि मम्मी थी तो लगातार 2-3 दिन लगातार मार्केट आई, मम्मी मेरे साथ थी। तो अब यहाँ पर ट्रंक घर जा रहा है और यहाँ मैं पहुँच गई हूँ घर, चूँकि इनको भूख लग गई थी। तो ये इसमें नॉन स्टिक कढ़ाई में बिल्कुल कम तेल में बन जाता है सब्ज़ी, तो बिना मसाले का मैं यहाँ पर सब्ज़ी बना रही हूँ जल्दी जल्दी। मैंने अभी ड्रेस चेंज नहीं किया है क्योंकि इनको बहुत तेज़ से तेज़ भूख लग गई थी। और यहाँ चूँकि मम्मी का फास्टिंग था तो इधर शुद्ध घी में मैं कुछ बना रही हूँ, आलू वगैरह बना रही हूँ अलग। इधर रोटी बनाना है, उधर नमक हल्दी वाला इंडक्शन पर बना रही हूँ, आटा मिला कर रख लिया है। और जो काम करके वो गई हैं, अच्छा काम करके गई हैं, मेरे सामने तक तो थी, मैं जब आई तब वो गई हैं। यहाँ मैं मम्मी से बात करते हुए सब्ज़ी बना रही हूँ। जल्दी जल्दी मुझे सब्ज़ी रोटी बनाकर इनको देना है। पहले क्या होता था, मार्केट जाइए तो तुरंत आकर नहाइए, लेकिन मार्केट में ज़्यादा भीड़ भी नहीं था क्योंकि हम लोग दोपहर के टाइम में ही निकल गए थे 2 बजे। क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने छत पर से वीडियो शूट किया है पिछला वीडियो, तो उसके तुरंत बाद ही अस्पताल के लिए निकल गई थी। तो इसके बाद इनको खाना देकर फिर मैं आपको ट्रंक दिखाऊंगी कहाँ पर ट्रंक सेट किया है। और हाँ, मम्मी भी कुछ कुछ सामान खरीदी थी, जैसे कि आप लोगों को पता होगा अगर कोई कढ़ाई वगैरह जल जाए तो उसको साफ़ कैसे करना होता है, तो मुझे इतना आइडिया नहीं होता है। मम्मी जब भी आती है तो कुछ ना कुछ नया सामान ज़रूर खरीदती है, कुछ ना कुछ उसको लगता है कि मेरी बेटी को, जबकि आप देखिएगा मेरे किचन में कितना सामान रहता है, लेकिन फिर भी जैसे सूप होता है आप लोग जानते होंगे, वो सब मैं नहीं रखती हूँ। मम्मी आती है बहुत चीज़ का आइडिया लेकर आती है, ये होना चाहिए वो होना चाहिए, क्योंकि मैं किचन तो संभालती हूँ, बाकी मुझे साइड का भी सारा काम करना होता है। लेकिन जब मम्मी आती है तो एक पर एक चीज़ खरीदती है। तो मम्मी बोल रही थी कि ये कढ़ाई जैसे ही जल गया, एक कढ़ाई आप लोगों ने देखा होगा मैंने उसको रिजेक्ट कर दिया था, लेकिन जब मम्मी आई तो मम्मी ने कहा कि इसको साफ़ करने वाला आता है, तुम बोलना विवाह को, इससे साफ़ करेगी तुम्हारा ये कढ़ाई बिल्कुल न्यू हो जाएगा। तो अभी मम्मी आपको दिखाएगी मम्मी क्या लेकर आई है, और सच में वो कढ़ाई काम करता है। और मेरी आवाज़ को तो आप देख ही रहे हैं, मेरा आवाज़ बिल्कुल ख़राब हो गया है क्योंकि मेरी भी तबीयत वाकई ख़राब हो गई है। एजुकेशनल चैनल पर भी अभी कोई वीडियो नहीं आ रहा है क्योंकि काम करने वाले तो काम कर देती हैं, लेकिन बाकी जितना केयर आपको करना होता है, पेशेंट की देखभाल, लोग आ रहे हैं, लगातार लोग आ रहे हैं, एक भी दिन नहीं रुके हैं, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। कौन आ रहे हैं, कुछ रिलेटिव आते हैं, कोई कुछ इनके ऑफिस के। तो ये देखिए, ये जो जब आप दरवाज़ा लगाते हैं लोहे वगैरह का तो उसको साफ़ करने वाला ये होता है।
तो उससे कढ़ाई बिल्कुल साफ़ हो जाता है। तो आप ये देखिएगा कढ़ाई कितना काला है। और मैं मम्मी को बोल रही थी तुम मत करो मम्मी, कल विवाह करेगी तो मैं दिखा दूँगी, लेकिन मम्मी मुझे बता रही थी, मम्मी बोली नहीं मैं कर रही हूँ, तुम मेरा वीडियो बनाओ, मैं नहीं भी रहूँगी तो तुम मुझे देखना, मैं यहाँ से चली जाऊँगी तुम मुझे देखना। तो मम्मी खुद करने लगी। इसलिए आप लोग ये मत सोचिएगा कि मैं मम्मी से करवा रही हूँ, बस ये मम्मी दिखा रही थी कि कैसे होता है। और अभी आप देखिएगा इससे कितना साफ़ हो जाता है। और हंस भी रही है, मम्मी भी नहीं कपड़ा बदल पाई थी, जल्दी जल्दी मम्मी आई, जल्दी जल्दी सब्जी काटी, मैं जल्दी जल्दी खाना बनाने में लग गई। मम्मी का भी व्रत था। और आप लोगों में से जो भी इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि मेरा सारा वीडियो नेचुरल होता है। आप लोग ऐसा कमेंट भी करते हैं, एक दो दिन गैप हो जाता है, लेकिन वीडियो मैं बिल्कुल नेचुरल दिखाती हूँ। स्टार्टिंग का देखिएगा तो आप देखिएगा मैं सारा काम खुद से करती थी, लेकिन अभी स्थिति ज़्यादा ख़राब है। एक वीडियो मैंने अस्पताल का डाला है, बाकी वो सब वीडियो मैं नहीं डालना चाहती हूँ। मुझे खुशनुमा माहौल बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए मम्मी का मैंने आलू का भुंजिया भी तैयार कर दिया। और इधर देखिए इस तरह से ये कढ़ाई साफ़ हो गई। अब मैंने मम्मी को कहा कढ़ाई छोड़ दो, और ये जो सिंक में रखा हुआ है, जो आकर चाय वाय बनाई थी तो वो सारा बर्तन सब था, तो मम्मी ने कहा आप कढ़ाई, मैंने मम्मी को कहा आप कढ़ाई छोड़ दो, तो कढ़ाई तो मैंने छुड़वा दिया था। फिर मम्मी ने कहा मैं अब तुमको वो जो डब्बू होता है उसको साफ़ करके दिखाती हूँ। मम्मी को भी लग रहा था कि इतना अच्छा बर्तन किसी को देना या फेंकना सही नहीं है, इमरजेंसी में अगर तुम्हारे पास धुला नहीं होगा तो तुम इसको यूज कर सकती हो। और ये देखिए सर किनारे में चारों तरफ और बीच में कितना साफ़ हो गया है। यहाँ पर मेरा सब्जी भी पक गया है। और अभी अभी उधर मम्मी लगी हुई है सिंक की तरफ, कलछुल भी हम लोग कहते हैं उसको, और डब्बू भी आप लोग कहते हैं, उसको साफ़ करने में। मम्मी को भी लग रहा है कि मैं साफ़ करके पूरा प्रॉपर दिखा ही दूँ। और उसके बाद यहाँ मैं जल्दी जल्दी रोटी बना रही थी। मम्मी जब इधर ये साफ़ कर रही थी, क्योंकि रोटी मम्मी के लिए अलग बनाना था और उनको भी देना था। बिल्कुल फास्ट में मैंने दोनों तरफ चढ़ाया, क्योंकि मम्मी को भी ऑब्वियसली भूख लगी होगी, जब मुझे लगी थी तो बाहर में हम लोगों ने कुछ नहीं खाया क्योंकि जल्दी जल्दी घर आने का था। और यहाँ पर सब्ज़ी तैयार हो गया है, बिना मसाले का ये सब्ज़ी है और बिल्कुल कम तेल में। इस कढ़ाई में यही होता है कि कम तेल में भी आप अच्छी सब्ज़ी बना सकते हैं। और चूँकि आज से ही स्टार्ट किया है तो डायरेक्ट मैं इनको अधिक तेल वाला नहीं दे सकती हूँ। यहाँ मेरा रोटी भी प्रॉपर बन गया है और मम्मी अभी भी अपने काम में लगी है। बस यही दो चीज़ की है, लेकिन खुश है, मुझे ये बता रही है कि देखो इस तरह से तुम्हारा बर्तन साफ़ हो सकता है। ये देखिए, और सच में वाकई ये साफ़ हो गया, जल गया था मेरे से, ये देखिए। और यहाँ पर अब मैं इनके लिए खाना लगा रही हूँ। ये भी 4-5 दिन बाद खाएंगे तो इनको भी थोड़ा अजीब लगेगा, इस तरह का खाना छूट गया था। बिल्कुल बिना मसाले की ये सब्जी है। सब्जी रोटी मैं इनको दे कर आती हूँ, फिर आपको ट्रंक दिखाती हूँ। और आप लोगों को उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। आवाज़ थोड़ा रूडली है, इसको इग्नोर करिएगा क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब है। और यहाँ पर मैं इनको जा रही हूँ खाना देने। मम्मी ने तो नहा लिया है, मैं भी नहा चुकी हूँ। और ये देखिए मम्मी तो नहा चुकी है और ये खाना खाकर अब बाबू को खाना खिला रहे हैं।
टैंकर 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 बहुत दूर से आया टैंकर।
और मैंने कैसे अरेंज किया है हॉल में ये ट्रंक वगैरह क्या क्या रखा है, मैं किसी और वीडियो में शेयर करूँगी। ये मजबूती चेक कर रहा है मेरा बेटा कैसा है ट्रंक। तो चलिए dear, उम्मीद करती हूँ आपने एंजॉय किया होगा। मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले ब्लॉग में, बने रहिए इस चैनल के साथ। Bye bye dear.